डाक्टर साब येट्स की बीमारी को क्यूर करने वाली दवा कोई आविश्कृत होई? कई लोग पूछते हैं एड्स को क्यूर करने वाली दवा कोई आई नहीं अब तेक तो आई नहीं हर रोज गोली काते रहना जैसा बीपी वाले पींट के गोली दे मत्बेशरों और यह ए això बलन्टेशं वाले हर रोज कैसे गोली लेते हैं और रोज लेते हैं वईशें ही एड आइस रोगी भी हर रोज गोली खाना है हर रोज जीवर काल लाइफ लंग के गोली लेती रहना है अब ऐसा ही है लेकिन गोली बरबर लेने से वो व्यमारी उसको कुछ भी नशने ही करेगी ये व्यमारी लेकिन आजकल कुछ इंगेशन बी आयें, वह ताभी तक तो सबको रीच में नहीं है, लेकिन इंजिश आने वार है, वह तो, हर 6 महिने को एक इंजिक्शन लिने से, ऐसा बरभर लेता हैं, वह भिए ख्यूट को नहीं हैं, लेकिन हर रोज गोली लेना कुछ लोगो तकलिफ दिखता है इसलिए भूल जाते हैं भी रहते हैं कभी कभी इसे हर छे महीने को एक साल में दो इंजेक्शन्स एक साल में दो इंजेक्शन्स हर छे महीनों को एक इंजेक्शन आइसा कुछ सालों में ही हमारा भारत देश में भ प्रकारके इंजेशन मिलता है पर पापलन नहीं है जब पापलो होने से अमर भारदीश में भी पाइशन मिलेगा हर चेयमेर को एक इंजेशन लेना बहुत तो याद में रख करके जो रूब हर चेयमेर के लेने से उतना मुश्किल नहीं होता है, हर रोज लेना, गोल हर रोज खाना, एर्स के लिए, जो एर्स बीमारी वाला, उसको थोड़ा सा मुश्किल होता है, लेकिन क्यूर को तो अब तक कोई दवा नहीं, क्यूर के लिए तो अब तक कोई दवा नहीं, आईगा तो आईगा, अब तो नहीं और कुछ वीडियों के लिए 20 करोड व्यूज को निकट वाली डाक्टर समरम मल्टी चानल नेटवर्क समरपित सुखसमसार चानल को सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए शेर कीजिए और नीचे हुए घंटे के निशान पर दबाईए